नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का knowwithskant पर। आज हम अध्याय चार उत्तर प्रदेश की नदियां, इस पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानेंगे। तो आइए जानते हैं। पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की अधिकांश नदियों का प्रवाह किस दिशा से किस दिशा की ओर है? तो इसका सही जवाब है, उत्तर प्रदेश की जो अधिकांश नदियां हैं वो उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व दिशा की ओर बहती हैं। तो यहाँ पर हमारा विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में बहने वाली पवित्र गंगा किन नदियों के मिलने से बनी है? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब है, उत्तर प्रदेश में बहने वाली पवित्र जो गंगा नदी है वो अलकनंदा और भागीरथी के मिलने से बनी है। ये दोनों नदियां देवप्रयाग में आकर मिलती हैं और वहीं से आगे इनको गंगा के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, दक्षिण से आकर गंगा में मिलने वाली दो महत्वपूर्ण नदियां कौन सी हैं? तो यहाँ पर विकल्प सी सही है, दक्षिण से गंगा में मिलने वाली नदियां टोंस और सोन हैं। अगला प्रश्न है, गंगा नदी उत्तर प्रदेश के किस जनपद से राज्य में प्रवेश करती है? तो इसका सही जवाब है, गंगा नदी उत्तर प्रदेश में बिजनौर जिले से प्रवेश करती है। तो यहाँ पर विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? टोंस, सोन, महानदी या गंडक? तो यहाँ पर सही जवाब है, महानदी जो है वो गंगा की सहायक नदी नहीं है। एक महानदी नाम की नदी सोन नदी की सहायक नदी है और दूसरी महानदी जो है वो उड़ीसा में बहती है, वह भी जो है गंगा की सहायक नदी नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प सी सही है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र द्वारा किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब है गंगा नदी। गंगा नदी को ही केंद्र द्वारा 4 नवंबर 2008 को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था। तो यहाँ पर विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? नंबर ए विठूर गंगा, तो ये बिल्कुल सही है, विठूर गंगा नदी के किनारे ही स्थित है। दूसरा है गोरखपुर राप्ती, तो गोरखपुर राप्ती नदी के किनारे स्थित है, ये भी सही है। तीसरा है जौनपुर सई, तो ये गलत है, जौनपुर सई नदी के किनारे स्थित नहीं है, जौनपुर गोमती नदी के किनारे स्थित है। तो यहाँ पर हमारा विकल्प सी जो है उत्तर के रूप में सही है। कौशाम्बी यमुना नदी के किनारे स्थित है, तो ये विकल्प भी सही है। तो यहाँ पर हमारा विकल्प सी सही है, जौनपुर सही। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? तो गोरखपुर शहर जो है वो राप्ती नदी के किनारे स्थित है, तो यहाँ पर विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नदी उत्तर दिशा में नहीं बहती है? चंबल, केन, बेतवा ये सभी यमुना की सहायक नदियां हैं और ये सभी नदियां जो है दक्षिण से बहकर यमुना में आकर मिल जाती हैं। लेकिन जो गंडक नदी है वो तिब्बत से, नेपाल से होते हुए उत्तर दिशा से आकर गंगा में मिलती है। तो यहाँ पर गंडक नदी जो है यही उत्तर दिशा से नहीं बहती है, तो यहाँ पर विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रदेश में बहने वाली कौन सी नदी गंगा के मैदानी भागों से नहीं निकलती है? तो गोमती, वरुणा और सई जो नदियां हैं वो गंगा के मैदानी भागों से ही निकली हैं। लेकिन जो रामगंगा नदी है वो हिमालय की दूधातोली श्रेणी से निकली है, तो यहाँ पर विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, गंगा की उत्तर प्रदेश में लंबाई है।
तो यहाँ पर हमारा सही जवाब है गंगा उत्तर प्रदेश में 1450 किलोमीटर प्रवाहित होती है। तो यहाँ पर विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, अलकनंदा और भागीरथी नदियाँ किस स्थान पर मिलने से यह नदियाँ गंगा कहलाईं? तो यहाँ पर विकल्प सी सही है, देवप्रयाग। अलकनंदा और भागीरथी जब देवप्रयाग में आकर मिलती हैं तो आगे जो नदी चलती है वही गंगा नदी कहलाती है। अगला प्रश्न है, केदारनाथ का प्रसिद्ध मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो केदारनाथ का जो प्रसिद्ध मंदिर है वो मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है। तो यहाँ पर विकल्प डी सही है। अगला क्वेश्चन है, गंडक नदी किस स्थान पर गंगा से मिल जाती है? गंडक नदी सोनपुर नामक स्थान पर गंगा से आकर मिल जाती है, जो कि बिहार में स्थित है। तो यहाँ पर विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, सई नदी किसकी सहायक नदी है? तो इसका सही जवाब है सई नदी गोमती की सहायक नदी है। तो यहाँ पर विकल्प डी सही है। तो ये थे उत्तर प्रदेश की नदियों पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। कैसे लगे हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए JAY HIND दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।